नमस्कों दोस्तों फस्ट कॉर्प्रेट टेक्स प्लाइनिंग का फस्ट का अंसर है आपटों लिखने स्टार्ट कर देजिए नीचे आंगे यहां से टेक्स अविदेच इस इन फारशन्क lawsuit एवल तो अव्वैट इस कंसिदे कुछ तो यहां से स्टार्ट करते मां है उसके बाद आपको जो characteristics है text evidence के वह आपको लिखने हैं को से किजिएगा कि आप लोग अपनी language में लिखें और प्लीज सब्सक्राइब कर देना अगले questions के लिए यह question no.1 है जल्दी ही जैसे ही मिलेगा question no.2 आपको अपने YouTube चैनल पर अप्रोड कर देंगे तो आप लोग support किजिएगा यहां precision quotes on text evidence है अब इसके difference में बताएंगे तो प्लीज आप लोगा राम से लिखते रही है यह नहीं लिखना एक्टिविटी नहीं लिखनी इसके जहां से लिखना है अब देखें दूस्तों difference यहां पर आ गया है उसमें difference भी पूछ है तो आप difference यहां से लिखेंगे आप column बना के लिख सकते हैं आप normally भी step by step करके लिख सकते हैं आपकी मर्जी है जिस तरह आप लिखना चाहते हैं क्योंकि यहां पर देखें दूस्तों column मराकर दिया हो गया है यहां पर तीन difference है तो आप भी तीन difference लिख सकते हैं अगर आपके according और भी difference है तो आप वह भी लिख सकते हैं conclusion यहां पर नहीं लिखना है ठीक है और यहीं तक answer खत्म है यह difference between तक ही मिलते है next वीडियो में next answer के साथ आप लोग support कीजिए subscribe कर जी अगर और भी answer चाहिए तो तब तो के लिए जैन दोस्तों झाल झाल